अच्छा जी, हमने थ्रेट प्रोटेक्शन स्टार्ट की हुई है यूजिंग एम पी एफ और उसमें हमने इस फीचर को देख लिया प्रीवियस सेशन में कि किस तरह से हम Firewall में आउटबाउंड या इनबाउंड डायरेक्शन में किसी स्पेसिफिक ट्रैफिक पर कनेक्शंस की कंकरेंसी पर लिमिट लगा सकते हैं। ये लिमिट एज अ होल भी लग सकती थी और ये लिमिट फर्दर ग्रेनुलर लेवल पर पर क्लाइंट डिफाइन भी या पर सेशन डिफाइन भी हो सकती है। आगे बढ़ते हैं। टी सी पी सिन अटैक के बारे में हम अक्सर डिस्कस करते रहे इस कोर्स में और शुरू के सेशंस में तो हमने इसको तफसील से डिस्कस भी किया था। टी सी पी सिन अटैक में जो अटैकर है वो बहुत सारे टी सी पी के ऐसे पैकेट्स सेंड करता है जो सर्वर की साइड के ऊपर, जिसको हम विक्टिम कहेंगे, वो उसकी कैपेसिटी को, कनेक्शंस की हैंडलिंग कैपेसिटी को चोक करने की कोशिश करता है। सो, अगर आप देखें तो पैकेट वन में सिन आई, सर्वर ने बोला ओके आप मुझसे कोई कम्युनिकेशन करना चाहते हैं तो मैं आपको एक्नॉलेजमेंट देता हूं और मैं भी सिन सेंड करता हूं, लेकिन आप देख रहे हैं कि इस चीज़ का कोई जवाब नहीं है। फिर दोबारा से एक सिन सेंड कर दिए। सर्वर कहता है ठीक है, आप मेरे साथ एक और कनेक्शन खोलना चाहते हैं, मैं एक्नॉलेज करता हूँ और मैं भी सिन सेंड करता हूँ, लेकिन इसका कोई जवाब नहीं है। फिर सिन सेंड कर दिए और ये चीज़ ला तादाद दफ़ा रिपीट कर दी जाती है। सो, जब ये बहुत सारे सिन पैकेट्स इस सर्वर तक आते हैं तो जाहिर है इस सर्वर के अंदर जो स्टैक है जिसने इन कनेक्शंस का रिकॉर्ड अपने पास रखना है कि उसने कितने कनेक्शंस खोले हुए हैं, वो जाहिर है वो स्टैक फुल होना शुरू हो जाता है। और एक वक्त आता है जब वो स्टैक बिल्कुल फुल हो जाता है इन बोगस कनेक्शन से, इन बोगस कनेक्शन अटेम्प्ट से, जिनमें से कोई भी फुल ओपन नहीं हुआ, सब के सब हाफ ओपन है। हाफ ओपन से क्या मुराद है? सिन गई है, उस सिन का आपने जवाब दिया है, तो ये इस सर्वर के ऊपर, इस सर्वर के तनाजुर में इस चीज को हाफ ओपन कहते हैं कि कनेक्शन अभी फुली ओपन नहीं हुआ। फुल ओपन ये तब होगा जब इसको कोई एक्नॉलेज कर देगा। ये अगर किसी ने कर दिया तो सर्वर के यहाँ इस कनेक्शन को फुल ओपन तसव्वुर किया जाएगा। लेकिन आप देख रहे हैं कि यहाँ पे कोई भी कनेक्शन फुल ओपन तक नहीं पहुंच रहा, every connection is half open. तो ये हाफ ओपन कनेक्शंस बदस्तूर खोल खोल के ये जो अटैकर है ये सर्वर के स्टैक को ओवरफ्लो कर देता है, और उस दौरान अगर कोई लेजिट यूजर आता है और वो सर्वर के साथ कनेक्शन बनाने की कोशिश करता है और वो सर्वर को जाहिर है पहले सिन भेजता है, तो सर्वर के पास फुर्सत ही नहीं है उस सिन को इवन ऐक भी कर दे, क्योंकि उसका स्टैक तो ओवरफ्लो है। सो सर्वर कह रहा है कि I am too busy to talk to you. So this is called denial of service from this user's perspective, और इस यूजर को अपने सर्वर से डिनाइल ऑफ सर्विस फील हो रहा है। तो इस डिनाइल ऑफ सर्विस की हालत में इस सर्वर को लाने वाला शख्स कौन है कि इसने अपने लेजिटिमेट यूजर को डिनाइल कर दिया, वो ये अटैकर है। अब इस अटैक की जो अटैकर के लिए अट्रैक्शन है वो ये है कि बहुत ही कम बैंडविड्थ चाहिए, बहुत ही कम रिसोर्सेज चाहिए, और इस कम रिसोर्स रखने के बावजूद आप एक बड़ा हदफ अचीव कर सकते हैं। ये इस अटैक की एक इनहेरेंट खासियत है और इसीलिए ये डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक्स में सबसे ज़्यादा अटैकर्स का पसंदीदा अटैक है। सो टी सी पी सिन अटैक से होने वाले डिनाइल ऑफ सर्विस अटेम्प्ट्स नतीजतन आपके डी एम ज़ी में पड़े हुए सर्वर्स जिनकी पोर्ट तो आप ओपन कर चुके होते हैं। फॉर एग्जांपल हमने अब नेट भी पढ़ लिया है, हमने ए सी एल भी पढ़ ली है, तो जब हम अपने किसी भी सर्वर को पब्लिश करते हैं तो A S A पर तो हम उसकी उस पर्टिकुलर पोर्ट को ओपन कर देते हैं। So if we have server in D M Z which is web and let's say it is listening on eighty, तो कोई भी शख्स इंटरनेट से अब अगर इस सर्वर के साथ कनेक्शन बनाना चाहता है तो आपको ए सी एल के जरिए उसके लिए एक कंड्यूट या एक पाइप बनाना, एक रास्ता बनाना पड़ता है। जाहिर है उस रास्ते के जरिए ही तो वो फिर इस सर्वर तक पहुंच पाता है। तो जब ये आप एक कंड्यूट या एक पाइप खोल देते हैं A S A में किसी बाहर से अंदर आने वाले के लिए, तो फिर आपका ये सर्वर एक्सपोज हो जाता है इंटरनेट पे। अब जब ये एक्सपोज हो गया है इंटरनेट पे तो क्या मालूम कि ये शख्स अटैकर हो अगर ये अटैकर है तो ये इस एटी पोर्ट की परमिशन को मिसयूज कर सकता है, ये इसका मिसयूज कर सकता है। तो A S A में ये एबिलिटी है कि बावजूद इसके कि आपने एटी पोर्ट को ए सी एल में तो अलाउ कर दिया है, ये इसको फिर भी स्कैन करेगा, इसके ऊपर फर्दर चेक एंड बैलेंसेस रखेगा after we study the feature. और अगर ये शख्स इस पोर्ट को मिसयूज करने की कोशिश करेगा तो ये उस वक्त रास्ते में आएगा और इसका ये राब्ता सर्वर के साथ मुनक़ते कर देगा। So it's not the case कि A S A पर अगर आपने एक सर्वर को पब्लिश कर दिया है तो उसके लिए A S A या Firewall Firewall नहीं रही, ये स्टिल उस ओपन पोर्ट में से गुजरने वाली ट्रैफिक को नेक्स्ट लेवल के ऊपर अंडर ऑब्जर्वेशन रख सकता है using the feature which we are going to study. जो फीचर हम प्रीवियस सेशन में डिस्कस कर रहे हैं मैक्स कनेक्शन लिमिट, वो भी इसी तर्ज का एक फीचर था। अगर आप चाहते हैं कि आपका सर्वर मैक्सिमम थाउजेंड कनेक्शंस खोल सकता है और आप चाहते हैं कि थाउजेंड तक ना ही जाए तो बेहतर है, हम नौ सौ से ज़्यादा कनेक्शन नहीं खोलने देंगे इस सर्वर पे, तो आप नौ सौ की लिमिट लगा सकते हैं इस पाइप के ऊपर। वो तो हम ऑलरेडी देख चुके हैं। बट थिंग is, एक सर्वर थाउजेंड कनेक्शंस खोल सकता है, आप उस पर नौ सौ कनेक्शन पर लिमिट लगा देंगे तो टी सी पी सिन के तनाजुर में तो हमने अटैकर का काम उल्टा आसान कर दिया। कहाँ उसने थाउजेंड कनेक्शंस पे जाके सर्वर डाउन करना था, वो अब नौ सौ पे ही कर लेगा। तो हमें कुछ हटके चाहिए है। हार्ड लिमिट जो हमने लगाई थी, ठीक है, वो अपनी जगह, लेकिन उस हार्ड लिमिट से हटके भी हमें कुछ ऐसा फीचर चाहिए जो एडाप्टिव हो। एडाप्टिव का क्या मतलब है कि सिचुएशन के मुताबिक किक इन हो जाए और सिचुएशन के मुताबिक साइड पे हो जाए। इसीलिए तो हम इसको एडाप्टिव सिक्योरिटी अप्लायंस कहते हैं या एडाप्टिव सिक्योरिटी एल्गोरिथम कहते हैं कि इसने सिचुएशन के मुताबिक अडाप्ट करना है, हर चीज को स्टैटिकली बस लेकर नहीं चलना।